Hello YouTube family, a very good morning. आज मैं आप सबके साथ बहुत अच्छी सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो बहुत ही हेल्दी है और आप अपने बच्चों को कभी भी दे सकते हो। तो इतनी हेल्दी है कि आप कभी मना भी नहीं करोगे उस चीज़ के लिए। तो चलिए चलते हैं, बनाते हैं छोले। कल रात को ही मैंने प्रिपरेशन कर ली थी और पानी में सोख करके रख दिया था। बस सिंपल सा गैस पे इसको हम चढ़ा देंगे नमक डालकर और ये बॉयल होगा। जब तक ये बॉयल होगा तब तक के लिए हम अपना रूम सेट कर लेंगे, क्योंकि सुबह सुबह बहुत ज़्यादा काम हो जाता है, क्योंकि रूम बहुत ज़्यादा मेसी हो जाता है। तो मैं यही करती हूँ, एक तरफ गैस पे कुछ ना कुछ चढ़ा देती हूँ और घर का दूसरा काम करती हूँ। तो मल्टी टास्क आप कह सकते हो। इसी वजह से तो मेरा जो है सारा काम टाइम पे होता है। आप लोग के कमेंट आते हैं कि आपका काम कैसे टाइम पे होता है, आप कैसे मैनेज कर लेते हो। तो इस तरह से मैं मैनेज कर लेती हूँ और आप डेली डेली अच्छी चीज़ें कैसे बना पाते हो। पहली बात तो ये कि आप लोग हिम्मत देते हो कि जो है इसको बनाने की, और दूसरी बात ये कि मैं कोशिश ये करती हूँ कि अपना काम जल्दी से कंप्लीट कर सकूँ। और बाय the way मैं बता दूँ, तेजस स्कूल नहीं गए हैं, तेजस की तबीयत ख़राब हो गई है ज़्यादा, तो इस चीज़ की वजह से वो स्कूल नहीं गए हैं। मैंने नहीं भेजा क्योंकि सर्दी तो अभी है ही है, तो हवा लगती ही लगती है, तो जिसकी वजह से उनको खांसी की प्रॉब्लम शुरू हो गई है। और आप सभी जानते हो कि उसको अस्थमा प्रॉब्लम है। मैंने कहा कि एक दो दिन आराम कर लेंगे तो आराम मिल जाएगा, क्योंकि अभी फाइनल एग्ज़ाम आने वाले हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और आपको बता दूं, मेरे घर में फ़ंक्शन भी स्टार्ट होने वाले हैं। वैसे उतनी टेंशन फ़ंक्शंस की नहीं है, मुझे तेजस की ज़्यादा है। तो यहाँ पर जो है मैंने अपना जो है रूम को सेट कर लिया, दूसरा वाला भी रूम मैंने सेट ही कर लिया था फटाफट। तो ये देखिए, तो फटाफट मैंने काम कर लिया है और काम करने के बाद मैं सीधे जाऊंगी किचन में और आप सबके साथ वो रेसिपी शेयर करूंगी जो बहुत ही हेल्दी है, आप कभी भी इनकार नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है आटा, देख सकते हो जितना हमको ज़रूरत है उतनी लिए, आपको जितनी ज़रूरत हो उतनी लीजिए। वैसे ये तीन से चार कटोरी आटा है। और यहाँ पर मैंने ली है कसूरी मेथी, तो आप किसी भी ब्रांड की ले सकते हो जो आपको पसंद हो, नहीं तो आप मेथी का मौसम है सर्दियों का, तो इसको सुखा कर रख सकते हो स्टोर करके धूप में, तो आराम से आपका चल जाएगा। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सॉल्ट डाला है, आप समझ लो आधी चम्मच से भी कम। और फिर यहाँ पर मैं ऐड करूँगी इसमें जो है हरी धनिया, जितनी हो सके उतनी ऐड कीजिए, मुझे मुझे ज़्यादा पसंद है तो मैं ज़्यादा ऐड करूँगी इसमें, और देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। यहाँ पर थोड़ा से रिफाइंड ऑयल मैं ऐड कर रही हूँ, रिफाइंड ऑयल मस्ट है, सरसों का तेल नहीं सही रहता है। यहाँ पर मैं एक इनो ऐड कर रही हूँ और उसके बाद जो है इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी।
अच्छी तरह से, ताकि अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। रिफाइंड ऑयल मैंने तीन से चार चम्मच लिया है, इससे ज़्यादा मैंने नहीं लिया है। ये याद रखिए कि बहुत ज़्यादा हमें रिफाइंड ऑयल नहीं लेना। अब आपको एक सीक्रेट की चीज़ बताती हूँ जो बिल्कुल रेस्टोरेंट वाले बनाते हैं। यहाँ पर दो से तीन चुटकी पिंच मैंने शुगर ली है, इसमें मैं ऐड कर दूँगी। तो बस अब ऐड करने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद एक बात याद रखिएगा, आपको जो है अच्छी तरह से आटे को मिक्स करना है क्योंकि इसमें इनो पड़ा है। अगर इनो एक ही जगह रह जाएगा तो आपका बैटर ख़राब हो जाएगा। तो चाहे आप हाथ की हेल्प से, चाहे वो स्पून की हेल्प से बहुत अच्छी तरह से आटे को मिक्स कीजिएगा। अब यहाँ पर मैंने लिया है गर्म पानी, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, एकदम लाइट सा गर्म पानी जिसे गुनगुना पानी कहते हैं वो लिया है, क्योंकि सर्दियों का समय है तो सर्दियों में बैटर सही तरह से लगेगा नहीं। तो यहाँ पर देखिए कितना सॉफ्ट और कितना अच्छा बैटर है। अब इसको और भी सॉफ्ट करने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। आपको करना क्या है, दो से तीन चार बार आपको इस तरह से बैटर को पटकना है, जिससे आपका जो बैटर है ना सॉफ्ट हो जाएगा और इसमें हवा ऐड होगी। तो आप देख सकते हो क्योंकि ये आटा है, वैसे बाहर रेस्टोरेंट में भी ऐसे ही किया जाता है। अब मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। बाहर रेस्टोरेंट में या ढाबे में कहीं भी ये ट्रिक अपनाई जाती है। आपको एक बर्तन लेना है, चाहे आप वो भगोना हो, कटोरा हो, उसको गर्म कर लेना, प्री हीट कर लेना, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का गर्म करना है। उसमें अपना बैटर को रख देना है और ऊपर से हल्का से रिफाइंड हो या घी हो वो लगा देना है। रिफाइंड बेस्ट रहेगा क्योंकि सर्दियों में जमता नहीं है, सर्दियों में आराम से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। सरसों का तेल यूज़ करोगे तो स्मेल आएगी तो अच्छा नहीं लगेगा। तो कम से कम हमें इसे दो से तीन घंटे तक के ऐसे ही रख देना है, दो से तीन घंटे तक। उसके बाद इसे यूज़ करेंगे तो इसको रेस्ट करने देते हैं, तब तक के लिए और चीज़ों का इंतज़ाम कर लेते हैं। चलिए आपको दिखाती हूँ इसकी फिलिंग। फिलिंग में आपको लेना है पनीर, आप आलू भी ले सकते हो या पनीर आलू मिक्स करके कर सकते हो। इसमें मैंने प्याज काटी है, हरी धनिया है, कसूरी मेथी है, नमक है। बस अब हमारे दो तीन घंटे बाद मुझे इसे बनाना है। तो ये देखिए मैं इस तरह से फिलिंग कर रही हूँ, जैसे सिंपल आलू के पराठे हम लोग फिल करते हैं, बस उसमें क्वांटिटी ज़्यादा होती है, इसमें आपको क्वांटिटी कम लेनी है। तो बस अब आपको इस तरह से बैटर को ले लेना है। तो इसको हाथ से भी बना सकते हो, मगर मैं इसको बेल के ही बनाती हूँ, तभी अच्छा टेक्सचर आता है बाहर की तरह। तो आप समझ गए होंगे कि मैं क्या बना रही हूँ। जी हाँ, कुलचे बना रही हूँ, वो भी आटे के। मैदे के कुलचे इतने हेल्दी नहीं होते, मगर आटे के कुलचे आप बनाओगे ना हेल्दी होता है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने प्री हीट तवे पे मैंने इसको डाल दिया है। थोड़ा से तवे को तेज़ रखना है और फिर धीमा कर देना है। तो इस तरह से आपका टेक्सचर आने लगेगा। तो ये देखिए अच्छी तरह से पक गया है। अब हम एक साइड को क्या करेंगे, इसको जैसे हम लोग रोटी सेकते हैं ना, सेम वैसे करना है।
तेज़ आंच में। और धीरे धीरे इसको सेकना है सब साइडों से अच्छी तरह से, ताकि कुलचे का टेक्सचर आ जाए। देखिए, घर में तो किसी के पास भी अंगीठी या ओवन इस टाइप का नहीं होता जिसमें कुलचे बनते हैं, तो वो अलग ही होता है, मगर ये बिल्कुल भी आपको ऐसा नहीं लगने देगा इस तरह की ट्रिक कि आपका कुलचा ये नहीं है। और आटे का है कुलचा है तो बहुत ही हेल्दी होता है, आप जानते हो आटा वैसे भी हेल्दी होता है, मैदा इतना हेल्दी नहीं होता है। तो बस मैंने वाइट बटर लगाया है इसमें, क्योंकि वाइट बटर ज़्यादा बेस्ट रहता है। ये मैं घर में बनाती हूँ, किस तरह से बनाती हूँ अगर आपको चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। बहुत इजी तरीके से मैं घर में बना लेती हूँ। ये देखिए हमारे आटे के कुलचे बन गए हैं, तैयार हो गए हैं, सभी मैंने बना लिया उसी तरह से। और थोड़ा से बटर मैं और ऐड कर रही हूँ इसमें, तो फटाफट इसको जैसे ढाबे वाले करते हैं ना, ऐसे स्क्विच करते हैं, वैसे ही करना है। और ये देखिए गर्मा गर्म सॉफ्ट पनीर कुलचा आटे के तैयार है। साथ में है छोला, सूखा छोला, प्याज के लच्छे। दही मैंने नहीं रखा है क्योंकि सर्दी का समय है, तो इस वजह से मैंने दही नहीं दिया। तो I hope आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया, हेल्पफुल लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय।